नमस्कारम प्रिये जैनों आप देख रहे हैं भी एचु पाइट सब्सक्राइब आप सभी का बहुत बहुत सवागत हैं भी एचु पाइट साला पे आपके लिए बहुत बैतरी खास अपडेट है आप रही किस पता चला जब मैं भी लाइफ से तुरू बैटा हुआ था लीत करा रहे हैं सभीको प्रता है इस है इंप ठरमुंट को ने बताया हूँ जो कि इन्हों ने आ है कि कंब्टर बेश्त के इस्वाला बालो कि आप और यहां पर आपके कोर्स के नाम दे रखेंए और बहुत बहुत ही अच्छे से कोर्स कोड्र हुगड सब रखा हुए Silence करेंगे सबसे से पहले पीजी के जितने कोर्स उपर आपको दिख रहे हैं सब के सब लगभख से बीटी मोड में है इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देदूंगा आप डारेक्ली ओपन करके अपना देख सकते हो जैसे आमें नेकवाली परसियं प्रेंगली मरठा जितने भी हैं यह सब सिवीटी मोड में रखे गए अब हम लोग आते हैं कि सबसे ज्यादा बच्चों के लिए बता दूंगी उनका यूजी में आता है यह आपका पहले मीटिंग में आट से दस में रखी गई है जो कि सिवीटी मूस्त यानि कंपूटर बेस्टेस्ट होने वाल है उसके बाद अगर हम लोग और नीचे जाते हैं अपने कोर्स में आते हैं यानि बच्चों के जो पी आर्स वगरा कि देखें यहां पर बीएड वाले जो है वो भी सिवीटी में रखे गए धान रखेगा जो बीएड का हुमनेटी चाहे मैजमेटिक्स जो भी है वो आपका रखा गया सीवीटी मोड में उसके बाद आम लोग नीचे और आते हैं जब आम लोग का आता है बीए देखें बीएड साइंस वगरा जमना आपको बता हैं अब हम लोग आगए नीचे और नीचे और नीचे जहां पर हाँ देखें यह रहा आपका 115 पर बीए आर्ट यानि आपका offline paper यहां पर decide हो चुका है और मैं आपको कल एक वीडियो देने वाला हूँ जिसमें हम लोग discuss करेंगे कि आपका OMR जो है वो कितना बहतर आपके लिए साबित हो सकता है ठीक है इसमें B.com का भी मैं नहीं देख पा रहा हूँ उपर B.com का मैंने पढ़ा हुआ थ सब OMR बेस पर कर दिये गए हैं बाकी आप अपने कोर्स का जो पार्टिक्लर में नहीं बता पाया हूँ आप इस वीडियो में देख रहे हो कि इसका जो साइट है ब्हुन्टी डॉट नाइसी डॉटीन आप ओपन करो यहां पर अपना देख लो ठीक है बाकी मुस्कुराद आपके topics इस समय पढ़ने चाहिए कैसा वीडियो जाने वाला है और offline online में कौन सा mode आपके लिए बहतर हो सकता है और कौन से mode में आपको कितना benefits कैसे इसका फायदा उठा सकतो basically यह वीडियो जाने वाला है तो आप लोग प्लीज कर जरूर देखिएगा मुस्कुराते रहो ज तो प्लीज लाइग जरूर करना मुस्कुराते रहों